राधे राधे आप सबी दोस्टों को मकर सक्रांती पर की भार्दिक सुब कामनाओं के साथ मेरा प्यार से नमस्कार इस पूस्ट में जाने ये मकर सक्रांती पर सूरी दिव की पूजा रात्ना की विधी महातोर उसे जूड़ी अन्य जरूरी बाती मकर सक्रांती का तोहार इसी वज़ा से इस्तवार का विशेश महात्व है और इस दिन सोड़ी देव की पूजा भी विशेश रूप से की जाती है ये परमोकी रूप से सोड़ी देव को हुई समर्पित है और इस दिन उनकी पूजा से सुक समर्दी के द्वार खुलते हैं ऐसा माना जाता है दो उनके समस्त मनो कामनाओं की पूर्टी होती है। उनके जीवन में आने वाले सभी कस्ट रूर होते हैं। इसके अलावा ऐसे व्यक्तियों को आसानी से कुई रूप भी नहीं जखरता है। मकड़ सक्राथ्ची के दिल सूरी पूजा विसेश करके मानी जाती है। इस दिन प्र रखना चाहिए। जानेगे वो बाते लिकिन पहले जानते हैं मकर्णुद्य द्यूद्यू के अरात्ना का महत्तु है। हिंदु ढ़िं मकर्णु jungi सुरे दियु के धरम शूर्य। प्रवेश करने की इस पकडिया को सुर्यू का संकमर काल कहा जाता है। माना जाता है इस विशेश मौके पर सूरी देव की पूजा से व्यत्त को सुभ फलों के राप्टी होती है, जीवन के सभी दुख, दाफ्ट, कस्ट दूर होते हैं, बीमारियों से जुटकारा मिलता है और घर में सुख समर्थी का वास होता है। आईए जानते हैं मकश्करांटी पर सूरी देव की पूजा किस प्रकार से करने चाहिए। इस साल मकश्करांटी का बारू 15 जन्वरी को मनाया जाएगा। इस दिन सूरी देव और भगवान विश्मु की पूजा करने से आपको सुभफल प्राप्थ होता है। इस दिन सूरी दिव की पूजा के लिए सुबह जल्दी उठें और पवित नदी में इस्थनान करें। यदि आप नदी में इस्थनान नहीं कर सकते हैं तो नहाने के पानी में घंगा जन मिला लें। इस्थनान के बाद तामबे के लोटे में लाल, फूल और अच्छत मिलाकर सूर्य दिव क को करें, यदि आप सूर्य दिव के मंत्रों का जाब करें. तो आपके लिए सुब होगा। इस दिव मकर रासी की प्रिवैस करेंगे। और ऐसी मामिता हैं उनके मकर रासी में प्रविश करती है, मौसुम में बदला हुने लगेगा। सूर्य देखो भगवान शीव के तीन नेटों में से एक नेट को सूर्य की उत्मा दिये है। और मगर्श करांती के दिन सूर्य देव प्रचच धर्चन लेते हैं। सूर्य देव के पूजा के लिए मगर्श करांती का दिन सबसे सुप माना गया है। इसलिए इस दिन सूर्य की उपासना जरूर करें। जानते हैं सूर्य पूजा कहा करना सुप होता है। ऐसी मानिता है सूरी देव की पूजा में उन्हें अर्द देना सबसे ज़्यादा महत्पूर है, वकर शिक्रांती के दि ये आप किसी नजी या जलासे की आसपास जाकर सूरी को अर्द देते हैं, तो ये आपके लिए ज़्यादा लाफ दायक हो सकता है, ये ये आप घर में गर की छट या बालकनी में खड़े होकर उगते हुए सूरी को अर्द दे, अर्द देते समय ड्यान रखें आपका मुह और दिशा की ओर होना चाहिए और सूरी आपको दिखाई देना चाहिए, किसी भी साफ स्थान पर खड़े होकर सूरी पूजन करें, सूरी के मंत्रों का जाप 108 बार करें और आदित हेरे इस्तोत का पात करके अपनी मनुकामना उठी के प्रातना करें और अब जानते हैं सूरी देव को अर्द देने के विधी, अर्द देने से पहले आप ये निम काम करें, अगर आताते हैं आपके जीवन में सुख शान्ती और सम्रदी आये तो मगर सक्रांती के दिन, सुबा ब्रह्मूर्ट में उठकर सबसे पहले इस्तनान करें और इस्तनान के पानी में गंगा जल मिलाएं, गंगा जल ना हो तो तुल्सी के मंजीरी भी डाली जा सकती है, इस्तनान के बाद साप सुथरे या नए कपड़े पहने और सूरी देव का ध्यान करें, 21 बार सूरी नमोस्तुते इस लोग का जाप करें, इसके बाद सूरी भगवान को अर्थ देते समय, दोनों हाथों के अंजली के माद्व से जल देना चाहिए, ध्यान रखें कि हाथ के तरज्मी उंगली और अंगूठा ये दूसरे से छूना नहीं चाहिए, य जलके लोटे से सूरी को टीम बार अर्थ दें और हर बार अर्थ देते समय एक बार परिक्रमा करें, हमेशा उपते सूरत के ही समय अर्थ दें, मकर सक्रांती के दें जल में तिल जरूर मिलाए, सूरी को अर्थ देते समय, ओम सूर्याय नम, ओम आदित्याय नम, ओम नम भास नमस्कार करें और शिर्फ जुखा करें अर्थ दिनी के बाद दो अगरवत्ति जना करें और उनसे जीवन में सुख सांती और सम्रद्धी की कामना करें सुरी दियो को अर्थ देने के बाद उसी जगा पर खड़े होकर सुरी दियो की परिक्रमा करें आर्थिक करने के बाद सुरी चालीसा या आदित हिर्द इस्तोत का जाब करें इसके साथ ही सुरी दियो से अपने अच्छी और उज्वल भविश्ट की कामना करें अंत में अपने भूल्चू के लिए छमा यातना ज़रूर करें और अब जानते हैं सूरी देव को अर्थ अर्पित करते समय के बातों का विशेशों से ध्यान रखना चाहिए। सूरी देव को जल अर्पित करते वक्त इस बात का ध्यान रखें कि जल आपके पैरों पर ना पड़ें इसके लिए आप कोई बाल्टी या डब्बा रख सकते हैं जिसमें जल गिरें साथी जल अर्पित करने के बाद उसी इस्थान पर तीन बाद परिक्मा भी करें और यदि आप किसी कारण वस्थ सुबा जल्दी नहीं उठती हैं और उठते सूरी को जल नहीं दे पाते हैं तो जब भी सूरी देव को जल अर्पित करें तो उसमें जावल और फूल अवस्थ डाल लें मानता है कि इससे सूरी भगवान प्रसंद होते हैं और भक्त को सुख फल प्रडान करते हैं इसके साथी सूरी देवता को अर्थ देते समय ओं घड़ सूर्याय नमा मंत्र का जब करें और दिये गए जल पर कभी पहर न रखें इससे बचने के लिए यदि आप चाहें तो ज जल को किसी गंदे या पात में डाले यदि संभू हो तो सूरी देव को जल अर्पेट करते समय तांबे के लोटे का इस्तेमाल करें मानता है कि इससे सूरी देव जल्दी प्रसंद होते हैं और जीवर में आने वाली परिशानिया भी दोर करते हैं सूरी देवता के तमाह विवार का रत माना गया है मानीता है कि यदि आपके कुंदली में कोई दोस है तो सूरी देव की नेरंतर पूजा करने से वे दूर हो जाते हैं तो इस तरह आप सूरी देव के पूजा परातना करें और इन बातों का ध्यान रखें आप सभी को मगर सक्रांती पर की बहुत- प्रसंद रहें आप से अपनी एक प्राब्लम सेरकत हैं हम लीवर सोसी साइट कई गंभी भीमारी से पीडित है इसकी वज़ा से पोस्ट बनाने में दिक्कत आती है साथ फुलने के वज़ा से आवाज सही नहीं आती है इसके लिए हमें छमा कर दे और अपना सहीयोग हमारे साथ बनाई रखे आप सभी काहर दे से बहुत बहुत धन्यवाद राधी राधी